हेलो दोस्तो इस वीडियो में आपका स्वागत है आसा करता हूँ सस्त होंगे मस्त होंगे रोजभली कमपानी का जो कोट केस कलकटा हाई कोट में चल रहा है ओनरेवेल चीप जस्टिस राजिस बिंदल जी की अगोबाई में जो 9.9.2021 को सुनबाई हुआ था उसी की बारे में आपको हिंदी में बताने के लिए जो रिक्वेस्ट आया था है उसी के बारे में आज इस वीडियो बन रहा हूँ हमारा चैनल में अगर आप लोग पहली बर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सबस्क्राइब कीजिए नोटिफिकेशन बेल को ओन कीजिए ताकि वीडियो आपलोड करती आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए अगर इस वीडियो को देखके आपको अच्छा लगे तो एक लाइक कीजिए वो दोस्तों के साथ जादा से जादा से शेयर कीजिए ताकि आपका दोस्त भी इस इनपर्मेशन को जान सके चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते पार्टिकुलर्ली जेटा आमार मुने होय जे रोस्भयारी कॉम्पानी प्रत्यकेर इग्रिवांस जे क्लेम गुलो के क्यानो इनवाइट कोचेना एडिजी तार उत्तोरे उन ही बोले छिलन जे जातकुर ना एक्टा फुल इंफ्रास्ट्रुक्ट्राक्ट्राक्ट्रेट क स्टेट कॉर्मेंट थेके देवे ततकुर्प पजद्यो एक क्लेम गुलो के इनवाइट कोड़ा तार पुक के सम्मध नहीं ताल नो इपसाइट नहीं किछुई नहीं आज के कोट्टे ते जखन मामला होय आमला शेही पॉयंटा के पुलोपुली तुले धोले छिराम जे 2015 साले EDC गठन होय चे, 2018 साले पोट्थेगे बार बार कोड़े कोड बोले चे जे EDC के इनफ्रास्ट्राक्च्चा द्यात जन्नो ता सक्ते हो, कोनो अभुस्ताते ही, EDC के इनफ्रास्ट्राक्च्चा स्टेट कॉर्बें धिच्चे ना एर उत्तोर्ट्टा कोठाया चे कोड़ आगेर बार कोड़े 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 को फुल इंफ्रास्ट्रख्ट्रक्चर पाहे, जाते क्लेम गुलों के इनवाइड हैं, थार पूरो ब्याभास्टा स्टेट गरमेंन के कोड़ते हुआ है. जोदी स्टेट गौर्मेंट ना करे स्टेट बार्णमेट अपड़ोग शेटा बोले दीक कोट तान नीजन मों तो व्यावस्ता कोड़े नेगे दीतियों का था जेटा आमने आज ये कोटेर का चे बोले ची जेटा काल के EDC का चे वो बोले ची एबंग सब्चे वोईशिस्ट पुर्णा कालों हच्चे जे कोटोकाल EDC ते जे EDL पोकोते के चीनी चीलें तीनी भोले चीलें तागर कोनों आपोत्ती नहीं जोदी एई टाकाड़ रोज वैली की आमनत करी की तरफ से जो लॉय यार कोड में अपिल हुए थे वो लॉय यार जो बताया वो इस पकार है EDC कॉमिटी का जो मीटिंग हुआ था उसमें बताया गया था कि क्लेम प्रोसेस शुरू करने के लिए 2015 सल में जो EDC बनाया गया था उसके लिए 2018 में EDC ने क्लेम मंगाने के लिए जो इंफरस्ट्रेक्चर चाहिए उस्टेट कॉर्मेंट से मंगा था ताकि क्लेम मंगाया जाए और कोड भी बोला था कि अगर कितना टोटल क्लेम है वो अगर नहीं जान सके कोड तो कैसे ये क्लेम बापस किया जाएगा कैसे वो पैसा अमानतकाली को बापस किया जाएगा इसलिए ADC ने बोला था कि एक infrastructure चाहिए ताकि अमानतकाली से claim invite कर सके application invite कर सके ताकि जान सके कि total claim कितना है ये code में बताने के बाद हमारा जो विचारपती है Justice Rajas Bindal जी चीप Justice Rajas Bindal जी उन्होंने बताया कि जल्द से जल्द ADC को infrastructure फ्रोवाइट किया जाए इस बारे में राज्य सरकर का जो ओकिल था उन्होंने बताया कि अगर ADC committee को recommend करता है तो इसके लिए उचित गरुस्ता लिया जाएगा और अभी जो 99221 का जो सुनवाई हुआ था उसमें order आया है उसमें बताया गया कि अगले सुनवाई 30 November 2021 तक स्थोगित किया जाता है तो दोस्तो यही था आज का वीडियो अगर आपकी ही हिंदी भर से नच्छा लागे तो एक लाइक कर देना दोस्तों के साथ जदा से ज़्यार कर देना क्योंकि आपकी दोस्तों भी इस इंफर्मेशन को पाने के लिए उत्सुख होंगे तो आज इतना ही जाए हिंद नमस्कार